अगर आपको प्रीवेस वीडियो और ये वीडियो अच्छी लगे तो तो बिना किसी देरी के बच्चो हम क्या करते हैं आगे बढ़ते हैं आज के सेशन के साथ तो देखो सबसे पहले आज जो हम लोग देखने वाले हैं सबसे पहले क्या देखेंगे बचो आंतर मैंतर क्या करता है आंतर किसलिए होता है ठीक है पूरा मेल रीप्रोड़क्टिव पार्ट हम लोग इसके भीतर कवर करने की कोशिश करेंगे चीक है तो सबसे पहले बच्चा याद रखो ये बात को अंतर जो होता है ये डाइ थीकस होता है डाइ थीकस मतलब ये दो लोब से बना रहेगा ये दिख रहे है न ऐसे बड़े बड़े दो ऐसे लोब रहेंगे ठीक है और ये होता है डाइथी का स्ट्रक्चर ठीक है क्योंकि दो लोब्स होंगे और इस लोब में चार लोब्यूल्ज होंगे और इसलिए अन्थर को टेट्रास पोरंजीयेट कहा जाता है तो मतलब अगर राएंथर को हमें ऐसे ऊपर से देखेंगे ना बच्रो इसके अंदर अपने ऐसे चार लोबिऊलज दिखेंगे, और इन चार लोबिऊलज में क्या होता है पता है कि एक बहुत बड़ा सूरेट होता है, आरे बहुत ज्यादा कुल यह तां पौलन ग्रेंजी हो जाने तो repeat होने देंगे आपन ठीक है तो देखो इच मोनो थीकस या एंथर देखो इसके अंदर दो पोलन सैक रहते हैं और या फिर अगर अंथर हमारा डाय थीकस है तो इसमें चार पोलन सैक होते हैं इसलिए इसको tetrasporengiate कहा जाता है ठीक है उसके बाद जो next है हाँ अब देखो अब जो ये अंथर है अभी देखते हैं पीछे लेके जाते इसको अब ये जो अंथर है ना बच्चों अंथर अंथर की जो ये बाल है ना बच्चा ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है ठीक है सबसे पहले inner की inner सेल्स कुन से होते हैं, स्पोरो जीनस स्टिशू या फिर स्पोरो जीनस सेल्स, ठीक है, स्पोरो जीनस सेल्स और बाद में होते हैं, पर्राइटल सेल्स ठीक है, अब पर्राइटल सेल्स जो है, ये चार लेर्स होती हैं इसमें, है ना, सबसे पहले तो कौन सी, सबसे पहले हमारी होती है, एपिडर्मेश उसके बाद होता है, एंडोथीशियम, फिर होता है, मिडल लेयर और लास्ट में होता है, टैपेटम है ना, तो ये चार लेर्स होती है, अगर आप लोग को इसका स्कुरिंशॉट निकालना है, तो आराम से निकाल सकते हो, ठीक है, तो अब इसको आगे लेकर जाएंगे, तो देखो, चार सेल्स देखें हमने, देखो, स्पोरोजिनस सेल्स है, स्पोरोजिनस टिशू बनाएं माइक्रो स्पोर टेट्राइड, क्या बनाएगा, माइक्रो स्पोर टेट्राइड, मतलब देखो, एक स्पोरोजिनस टिशू, इस से आए, दो स्पोरोजिनस टिशू, और इन दो से आए, और दो-दो स्पोरोजिनस टिशू, तो टोटल कितने टिशू बच्चों, दिख रह हो गए और इस ही को माइक्रोशपोर्टेस्स शेक्षन देखे मतलब मानलो यह लोग इसे इस से ओपर से बनके ऐसे वपर का तुडी वीव अगर देखे हैं लोग तो धेक्षक evolves मैंने बूलाता ना चार लोब्स होते देखो एक दो तीन चार है ना इपीड़मेज एंडोथीशियम फिर मीडल लेयर और लास्ट में अंदर वाली टैपटम होता है और टैपटम की भी अंदर देखो बच्चों स्पोरोजिनस टीशू होता है और स्पोरोन टीशू का डिविजन जब होता है तो माइक्रोण स्पोर्य टेल्ट का फॉर्मेशन वहाँ पे होता है तो यह आप लोग वाले अच्छित याद रखना है पिक पो आउटरमोस होता है वही प्रोटेक्टिव लेर होता है और किस से बनाए टिबियोलार या फ्लाटन सेल से यह चीज़ बनी है एंडोथीशियम सब एपिडर्मल लेर है made up of radially elongated cell with fibrous thickenings इसमें fibrous thickenings होगी मतलब ये भी कैसी लगबख protective ही होगी इनर एंडोथीशियम के अगर देखे तो एक से दो लेर होती है middle layers की किसके middle layer cells होते है जो इसकी एक से दो layer की cells होती है इसलिए इसको middle layer बोला जाता है और last में देखो बच्छो last में क्या last में होता है tap item जो की nutritive रहता है मतलब आईसा समझ लो anther का tipkin box रहता है ठीक है Anther का क्या होता है tipkin box होता है और ये ङःंफर को क्या करेगा nutrition provide करेगा क्या करेगा nutrition provide करेगा Anther को तो अगर आपको इसका स्कुइन शॉट लेना है तो बच्चा ले सकते हो ठीक है अब देखो माइक्रोश पोरोजेनेसिस इसके पहले आप लोग को स्ट्रक्चर ओफ पोलन ग्रेन समझना जरूरी है ठीक है कि बहुत पोलन ग्रेन दिखता कैसे है काईको दिखता है क्या काम होता है ठीक है तो लेड़ अस कंसिडर यह रेड़ जो डॉट बना रहेगी मैं कोशिश कर रहा हूं मान लेते हैं यह हमारा पोलन ग्रेन वा है का है भहिया पोलन ग्रेन है हमरा ओके इसका थोड़ा सा ठीक है यह हमारा क्या है पोलंग देना है ओके अब इसमें आपको बच्चों दो टाइप के सेल्स दिखाई पढ़ने वाले हैं ठीक है दो आपको सेल्स दिखेंगे एक यल्लो पार्ट दिख रहा होगा और एक रेड़ पार्ट दिख रहा होगा ठीक है तो यल्लो पार्ट बच्चों जब भी इसका डिविजन होता है ना पोलन ग्रीन का तो यहां पर दो टाइप के सेल्स बनते हैं बच्चों ठीक है एक बड़ा नुकलियस दिख रहा होगा जिसमें रेड़ पार्ट है और एक छोटा नुकलियस आपको दिख रहा होगा जिसमें यह जो यल्लो पार्ट से बना है और इसको अपन मान लेते ग्रीन इसका साइट्रोप्लेजन डाल देते ठीक है तो यह देखो यह क्या है हमारा यह पूलन ग्रेन है तो पूलन ग्रेन की आउटर लेर भी बना रहा हूँ मैं देखो भी यहाँ पे वो यल्लो कलर से बना रहा हूँ ठीक है ये मान लेते ही है हमारा पूलन गरेन है ओके आउटर लेयर को क्या बोलते है बच्चो rad Montana china क्या बोलते है extend इनर लेयर जो ये वाइट कलर की दिखरी होगी आपको वो होती है in time है न paradigm in time अब ये जो छोटे-चोटे gap से ले बच्चो यह होते हैं जर्म पोर क्या होते हैं यहीं से पोलन ट्यूब बाहर को निकलेगी ठीक है फिर यह चुटकव सेल दिख रहा है न बच्छा यह चुटकव सेल है इसको बोलते हैं हम लोग जनेरेटिव सेल और यह बढ़का सेल दिख रहा है न यह होता है बच्छो वेजिटेटिव सेल दिख रहा है क्या जनेरेटिव सेल वेजिटेटिव सेल ठीक है तो यह कुछ अपना टिपिकल पोलन ग्रेन ऐसा दिखाई पड़ता है अब जो एकजाईन है यह इसके उपर न एक टफ कवरिंग होती है यह टफ सबस्टेंस से बना रहेगा है न जो कि बहुत ज़्यादा रेजिस्टिव रहेगा ताकि पोलन ग्रेन बचे रह सके और यह टफ सबस्टेंस होता है बच्छा पोलन इन क्या होता है स्पोरोपोलन इन इस यह टाइप के यह पैसे बना रहेगा अगर स्क्रिन शॉट निकालना चाहते अwen। बच्छे तो यह याद रखला चार है पुल्डव को यह मैं बता देता हूं यहां पर लिखकर ठीक है यह अपना माइक्रोश्पोर मदर इस बार की मान लेते हैं आप ओके यह माइक्रोस्पोर मदर सेल है जबी भी यह चीज डिवाइड होती है तो कितने सेल्स त्यार होते हैं बच्छों है फॉर्स इसका देखो यह क्या है मान लेते हैं अपन लोग यह 4N है ठीक है उसके बाद में 4N बनलब यहां पर क्या हो रहा है यह 2N के दो जोडिया बन रही है फिर इनका और मियोसिस होगा ठीक है और यह फिर ऐसे दिख रहा है ना ऐसे 4 माइक्रोस्पोर्स बन रहे हैं जिसके वज़े से आगे चलके पोलन ग्रेंज मतलब पोलन ग्रेंज ही बोलेंगे इनको ठीक है इसके बाद हाँ माइक्रोस्पोरोजनेस अब यही प्रोसेस देख रहे हैं तो टिपिकल पोलन ग्रेंज जो की देखो इसके गैमेट कैसे होते हैं नॉन मोटाइल होते हैं है यूनिसेलिलर बोडी होती है विच सिंगल नूकलियस इट इस सराउंड़ेट बाइट टू लेर्स जैसे मैं होती है वो कॉंप्लेक्स होती है नॉन बायोडेडेडेबल होती है कैसी नॉन बायोडेडेडेबल मतलब इसको कोई भी खराब नहीं कर सकता और वो एक सब्संसे बनेगी जो की होता है स्पोरोपोलेनिन और इसको हम एक्जाइन कहते हैं क्या कहते हैं एक्जाइन कहते हैं क में अब देखो जो in time होता है ये smooth होता है सबसे पहले ठीक है अब उसके बाद अगर मैं देखो धीरे धीरे हम क्या गरते हैं आगे बढ़ते हैं एकजाइन यह बहुत ही इसा पतला सा होता है और नहीं प्लेसेज को हम बोलते हैं जर्म पोर जैसे आप लोग को यहां पर दिख रहा होगा बच्चों यह दिख रहा है नहीं यह गैपस दिख रहे हैं के इसके अंदर यह जो गैपस थे यहां से देखो पोलन ट्यूब बाहर आ सकती है अगर यह जर्म पोर गिसी पोलन ग्रेहं में एक ही है तो इसको यूऑनि पोर एट कहा जाएगा और अगर यह पोलम जर्म पोर तीन है तो इसको ट्राइप्र गर आ कहा जाएगा ट्राका हाज आएगा तो अब देखो बच्छों यहां पर देखो स्प्पोरो дов या फिर जर्म पौर बोलेंगे तो देखो अब ये जो है जर्म प्लब जो है इसमें से पोलनट ट्यूब बाहर को आती है क्या होता है फोलनट ट्यूब इसी के तुरू बाहर आएगी और जेनरेटिव सेल को लेकर आएगी अब जैसे जेनरेटिव सेल नीचे नीचे एग के तरफ आएगा तब यही जेनरेटिव सेल का माइटोटिक डिवीजन होगा और दो नॉन मोटाइल हैपलोईड मेल गैमेट्स तैयार हो गए रहेंगे ठीक है यह आप लोगों को अच्छे से ध्यान में रखना है अब इसके बात की जो इनर ले रहे ना बच्चे उसको क्या बोलते हैं लोग इंटाइन क्या बोलते हैं इंटाइन कहा जाता है और जो की सेलूलोज और पेक्टीन से बनी रहती है यह इंपॉर्टन्ट है किस से कौन सी का beginning होता है beginning में मतलब आप यहां से बनने वाले मेल गामेट्स ठीक है फिर आप देखो जब भी मैंने अभी जस्ट आपको बोला कि जब भी पोलन ग्रेन नीचे जाएगी स्टाइल के थुरू एग तक तो क्या हो जाएगा माइट्रोटिक डिवीजन होगा और उस वज़े से देखो अभी पहले तो पोलन ट्यूग जाने से पहले दो सेल्स बनेंगे देखो यह हमारा पोलन ग्रेन एक न्यूकलियस था इसका लेकिन अभी इसमें हो जाएगा विभा होते हैं जेनरेटिव सेल जिसमें साइटोप्लाजम होता है कम और उसमें फूड का भी कमी होती है वेजिटेटिव सेल में इसके उल्टा साइटोप्लाजम जादा होता है इसमें फूड का भी जादा प्रमान होता है तो इस वज़े से जेनरेटिव सेल का सिर्फ काम क्या है नॉन मोटाइल गैमेट मतलब तयार करना ठीक है मतलब खुद डिवाइड होके दो मेल गैमेट बना देना लेकिन आप अगर एक पानी का बावल है उसमें आपने एक ड्रॉप तेल दाल दिया ठीक है तो तेल कैसे suspended form में आपको दिखे का पानी के ड्रॉप में वैसे ही कुछ जो जन्रेटिव सेल हैना हमारा वो suspended होता है वेजिटेटिव सेल के साइटोप्लासम में यह आपको अच्छे से याद रखना है बच्छों उसके बाद वेजिटेटिव सेल रिच इन फूड जस्ट अभी कुछ अभी ही मैंने बताए यह सब चीजें आपको ठीक है और जन्र हुशन तेग्म ही मैं आइप उसका फिर से क्या होगा मैटक डिविजन होगा और उस वजए से नॉन ऑं मोटायल में लेकिन कितने दो तो नॉन मोटाइल मेल गैमेट्स तयार हो जाएंगे तो माइटोटिक डिविजिन ऑफ जन्रेटिव सेल टेक्स प्लेस इन आइदर पोलन ग्रेंज और इन पोलन ट्यूब दो कंडिशन है एक तो यह दूरिंग जर्नी ही डिवाइड हो जाते हैं नहीं तो पोलन ट्यूब में पहले हो जाएंगे और फिर बाद में ट्रांसपोर्ट किया जाएंगे ठीक है पोलन ट्यूब जार शेड पोलन ग्रेंज आर शेड फोर्म आंथर अड़ देस्टू सेल स्टेज इन मोस्ट अफ दा एंजियो स्पर्म में क्या हो रहा है पोलन ग्रेंज जो है यह तू सेल स्टेज में कनवर्ट हो जाते हैं ठीक है तो याद रखो टू सेल स्टेज मतलब इन मोस्ट अफ दा एंजियो स्पर्म यह याद रखना और यही था हमारा पूरा टीएस ओफ एंथर फिर उसके बाद मैं बोलूँगा स्ट्रॉक्चर ओफ पॉलन ग्रेंज फिर बाद में अब अपन क्या करते हैं बच्चो एक शौर्ट रिविजन ले लेते हैं ठीक है सबसे पहले हमने देखा एंथर के बारे में हम लोग देख रहे थे हैं ना एंथर देख रहे थे अगर एंथर में बच्चो टू लोब्स है इसमें कितने टू लोब्स अगर है तो ये एंथर क्या होगा बच्चो डाई ठीकस होगा ठीक है फिर अगर चार लोब्यूल्स है या फिर चार पॉलन सैक है तो इसको हम क्या कहेंगे टेट्रा स्पोर एंजीएट क्या बोलेंगे टेट्रा स्पोर एंजीएट क्या कहेंगे बच्चे टेट्रास्पोरेंजी एट फिर उसके बाद मैं स्ट्रक्चर अगर मैं बोलू कि पोलन ग्रीन का स्ट्रक्चर तो सबसे पहले तो यह देखते हैं एंथर एंथर में मैं को एक बात बताओ कितने टाइप के सेल थे दो टाइप के थे ना जो इनर थे एक आउटर लिग देते हैं फुल रिविजन है यह एक इनर लिख देते हैं एक आउटर लिख देते हैं इनर में क्या है बच्चो इनर में कॉंसल इस से बना a part जैनस repertoire के ए सल को बनाते हैं बच्चो sporogenes sp tissue लिख देता हूं मैं यह पर और sporogenes tissue आगे divide होके क्या बनाते हैं four micro spore इसी लिए इसको क्या बोलते हैं अपन लोग बच्चा tetrad है ना अब जो यह outer है यह क्या बनाते हैं एंधर वाल लेयर क्या बनाते हैं बच्चो एंधर वाल लेयर अब यह outer वाल लेयर जो होती ना बच्चो इसके चार टाइप से होते हैं कितने हैं चार तो अंदर से स्वारी बाहर से अंदर के तरफ हम लोग one by one layer को देखते चाहेंगे तो सबसे बाहर की layer कोंसी होती है इपीडरमिस फिर उसके अंदर कौनसी होती है एंडो थीशियम पिर उसके बाद में मिडल लेयर उसके बाद में होती है मिडल लेयर और लास्ट में कौनसी होगी बच्चो टैपेटम कौनसी होगी टैपेटम को याद रखना है आपको nutrition देती है क्या देती है nutritive layer होती है एंथर का टिफिन बॉक्स होगा उसको पूरा nutrition provide करने का काम टैपेटम का होता है ठीक है यहां तक हमने देखा फिर उसके बाद देखते हैं बच्चो उसके बाद देखते हैं ठीक है उसके बाद हमने देखा structure of pollen green structure of pollen green देखो male reproductive system हमेशा ही easy होता है complex female reproductive system और fertilization वाला part होता है ठीक है तो उस पर आपको ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि male reproductive systems में limited part आजाते हैं जो कि normal तरह के से learn हो जाता है हम सबको लेकिन female reproductive system में क्या होता है बहुत सारी चीजें होती है no doubt अगर वो humans में हो या plants में हो तो ओड़ा complicated जाता ही है और उपर से जब हम लोग fertilization development of embryo देखते हैं तो दोनों तरफ भी बहुत ज्यादा हाड जाता है बच्चों को तो ठीक है तो उसको ज्यादा study करना चाहिए बच्चों अपने ठीक है तो देखो structure of pollen grains pollen grain हमने देखा था देखो कुछ ऐसा दिखता है है ना कुछ ऐसा दिखता है कि आउटर लेर को क्या बोलेते बच्चों हमने एक्जाइन एक्जाइन किस से बना है sporo पोलेनीन उसके बाद inner layer क्या होता है बच्चों end time क्या इन टाइम यह किस से बनाया है cellulose एंड पेक्टीन है ना उसके बाद में देखो अंदर अंदर तो आपको पता है क्या रहता है लेकिन चलो फिर भी मैं बता देता हूं यह अपना generative cell और यह वाला बड़ा cell जो है अपना vegetative cell तो उसके बाद में जो larger one है देखो लार्ज सेल इसको क्या बोलते हैं वेजी टेटिव सेल लिख देता हूं मैं उसके बाद यह आगे चलके क्या बनाता है बच्चो पोलन ट्यूब है ना पोलन ट्यूब बनाएगा और उसके बाद में generative cell है ना generative cell और यह आगे चलके क्या बनाता है बच्चो haploid non motile male gamut ठीक है और यह था पूरा का पूरा आज का session अगर आपको समझ में आ गया रहेगा तो बिलकुल चैनल को like, share, subscribe कर दें मिलते हैं ऐसे ही normal और best तरीके की वीडियो के साथ next session में तब तक के लिए goodbye, good luck, जै हिंद